तो अब मैं यहाँ पे आपको ये डेरिवेशन बताने वाला हूँ। अब जो एंथ्यूज के बच्चे हैं वो सोच रहे होंगे कि हमारे लिए डेरिवेशन काम का है, बट लीडर वाले सोचते हैं हमारे लिए काम का नहीं है। ऐसा नहीं है, आप सभी लोगों के लिए काम का है। डेरिवेशन भले आपको याद नहीं रखना, पर प्रोसेस से आपको समझ में आ जाएगा कि यार होता कैसे ये चीज़ें, है ना, किस प्रकार से फील आ जाएगी ढंग से, जिसको फील बोलते हैं एक्चुअली physics में। तो बेटा अगर मैं इस, इस प्रकार से एक रिंग लेता हूँ, जैसे अपन ने बातें करी ना रिंग विंग की, और रिंग के सेंटर पे अपन हमेशा बात करते आए हैं। अब हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही प्यारी चीज की जिसको बोलते हैं magnetic field due to ring. अब जो रिंग है वो कौन सी है, वो करंट कैरिंग रिंग है, करंट कैरिंग रिंग। आई मेरी बात समझ में? This ring is current carrying, तो magnetic field due to current carrying ring. अब ये अपन कहां पे निकालने वाले हैं, ऑन इट्स एक्सिस, उसकी एक्सिस पे अपन ये बात करेंगे। आई मेरी बात समझ में? तो भैया अपन एक रिंग मानते हैं सबसे पहले तो, तो रिंग देखो इस प्रकार से रिंग होएगी। तो मैं डायग्राम यहाँ बना देता हूँ, देखिए डायग्राम ध्यान से आप ऐसे इस प्रकार से देखिए डायग्राम को। मैंने ऐसे कुछ डायग्राम लिया है, कुछ ऐसा समझना है इसको अपने को कि ऐसे ये बाहर आ रहा है, मतलब इस प्रकार से अपन इसको लेंगे, इस प्रकार से करंट इसमें दौड़ रहा है। अगर ऐसे रिंग होती तो करंट इसमें ऐसे दौड़ता, तो बेसिकली देखा जाए तो करंट इसमें कुछ ऐसे दौड़ रहा है। बेटा जो रिंग है ये ऐसे है, जैसे मान ले मैं रिंग को पकड़ लूं गाड़ी के स्टीयरिंग की तरह, तो मैं ऐसे चलाऊंगा इसको, जो करंट जा रहा है यूं, जो इधर से अंदर जा रहा, नीचे जा रहा है, इधर से ऊपर आ रहा है, तो इस प्रकार से इसको मैंने बनाया है। आपको हल्की हल्की फील आनी चाहिए इसके अंदर किस प्रकार की बातें हो रही है, ठीक है। अब आगे ध्यान से देखिए, अब देखिए यहां पे ध्यान से, है ना। अब यहां पे क्या हो रहा है, अपन ने क्या करा, हमें इस पॉइंट पर magnetic field निकालनी है, इस पॉइंट पर। अबे यार बड़ा खतरनाक काम है। तो इस तरह छोटा सा एलिमेंट काटा अपन ने डीएल, और यहां से एक लाइन खींचते हुए ऐसे लिख दिया, ठीक है। बेटा इसका रेडियस मैं मान सकता हूं हो गया, हो जाएगा आर, हो जाएगा क्या, पहले से ही था आर, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, हमने इसका रेडियस लिख लिया है। ये जो दूरी है वो हम मान सकते हैं एक्स, कितनी मान सकते हैं एक्स। ये आर हो जाएगा, ये एक्स हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात यहां पे नहीं है, है ना। तो ये हो जाएगा R square plus X square का अंडर रूट, ठीक है। ये आर हो गया, ये एक्स हो गया, ये R square plus X square का अंडर रूट हो चुका है। इस पॉइंट पर हम लोगों को magnetic field निकालनी है, ये इस पॉइंट पर। तो साहब इस पूरे रिंग को अपन ने ध्यान से देखा, इस पूरे रिंग को जब अपन ने ध्यान से देखा तो हमने पाया कि इस डीएल के कारण यहां पर हम magnetic field निकालेंगे। तो भैया सबसे पहले बात यह है कि इस डीएल के कारण ये दूरी, जैसे इसको अपन मान लेते हैं स्मॉल are अभी के लिए, ठीक है। अब magnetic field होती क्या है, वैसे बायोट सेवर्ट लॉ से अपन लिख लेते हैं उस चीज को, वो होती है, एक मिनट, magnetic field होती है बेटा mu naught I upon four pi, सही बात है, dl cross R divided by R का मैग्नीट्यूड का होल क्यूब, यही होती है। अब यहाँ पे डीएल क्रॉस आर है तो डीएल और आर के बीच में जो भी एंगल होगा उसका अपन dl into R into sine theta लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ magnetic field लिखूँगा। देखो सबसे पहले magnetic field आएगी किधर, देखो बेटा बात ध्यान समझना। अब डीएल जो है ना, अगर मैं ऐसे रिंग मानूं तो डीएल ये है, डीएल ये है और this is your R, small R. तो बेटा ये डी, ये स्मॉल आर है, ये डीएल है, मेरी बात ध्यान समझिएगा, ये स्मॉल आर है, ये टेढ़ा, और ये डीएल है। तो डीएल और स्मॉल आर, अगर मैं ऐसे करूँगा डीएल क्रॉस आर, ऐसे उंगली घुमाऊँगा, ध्यान से देखना उंगली को, DL cross, DL cross R, DL cross R, तो देख ऐसे है, ऐसे टेढ़ा है, डीएल क्रॉस आर, अंगूठा इधर जा रहा है, अंगूठा इधर जा रहा है, तो इसका मतलब magnetic field यहाँ पर ऐसे आएगी डीबी। अब गेटिंग माय पॉइंट, ऐसे magnetic field आएगी टेढ़ी डीएल के कारण। दोबारा देखो एक और चीज, ये डीएल, ये जो आर था और ये डीएल था, इन दोनों के बीच में एंगल कितना है। अब देखो अपन यहाँ सारे एंगल निकाल लेते हैं। पहले ये वाला जो एंगल होएगा इसको अपन थीटा मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं, थीटा। तो बेटा ये कितना हो जाएगा, 90 माइनस थीटा, सही बात है। अब बच्चों से पूछा जाए, बताइए डीएल और आर के बीच में एंगल क्या है, ये डीएल, ये आर है, ये डीएल है, एंगल क्या है। अब बच्चे फटाफट से बोलेंगे सर 90 माइनस थीटा। अबे गलत है, गलत है वो, 90 माइनस थीटा एंगल है इस वाले कैपिटल आर और इस वाले स्मॉल आर के बीच का। हमें निकालना है डीएल और स्मॉल आर के बीच का। Small R is this, DL is this. अगर तुम ध्यान से देखो तो ये एंगल 90 है। अब बात समझ में आ रही है ना। अबे डीएल तो ये है ना, इस वाले प्लेन में है, और आर क्या है, इस वाले प्लेन में है, तो दो प्लेन के बीच का एंगल क्या होगा भाई, वो तो इस वाले प्लेन में है, ये इस वाले प्लेन में है, और दोनों प्लेन आपस में क्या है, 90 डिग्री पर है, तो दोनों, दोनों की लाइन के बीच का एंगल कितना हो जाएगा, नाइन, 90। हमें सही है ना, पक्का ना। तो बेटा ये डीएल है, क्योंकि डीएल जो है वो इस वायर के अक्रॉस इस तरफ आ रहा है डीएल। अब मैं आपको एनिमेशन दिखाता हूं, देखिए यहाँ पे दिख रहा है आपको, मेरी बात समझ में आ रही है ना। तो किस प्रकार से एनिमेशन में आ रहा है, आपको घुमा घुमा के यहाँ पे दिख भी रहा है कि ये, ये अपने पास में क्या है, डीएल है, ये अपने पास में आर है, और दोनों के बीच का एंगल जो है वो 90 है। कितना है, 90। तो बेटा अभी भी अगर आपको डाउट आप बिंदास बाहर आके मुझसे पूछ सकते हो कि कैसे 90 होगा, मैं समझा दूँगा, बट अपन अभी आगे बढ़ाते हैं क्लास को। तो यहाँ बेटा जो आएगा वो आएगा mu naught I upon four pi Four pi dl into R into sine 90 divided by R का क्यूब, वो कट जाएगा और स्क्वायर बन जाएगा। आई मेरी बात समझ में? तो बेसिकली ये कितना हो जाएगा, ये रह जाएगा बेसिकली कितना, mu naught I upon four pi R square into dl. अब सही है ना, पक्का ना बेटा? ये तो आ गया डीबी, डीबी आ चुका है सर। अब क्या करना है सर? तो बेटा अब निकालना है हम लोगों को इसके कंपोनेंट। अब समझना, अगर ये डीएल डीएल अपन आगे लेते जाएँगे तो पूरा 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 सबकी वजह से डीबी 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 आता रहेगा। अब सोच, एक डीएल के कारण ये डीबी था, ये डीएल था, ये डीएल था, सॉरी ये आर था, और ये अपना क्या था, डीबी था। डीबी बोले तो magnetic field. अब सबके कारण आएगी, पूरे घूमेंगे तो जो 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 जो, तो पूरा एक इस प्रकार का कोन बन जाएगा। अब सही है ना? और सबका रिजल्टेंट इस तरफ आएगा, सबके जो कंपोनेंट करेंगे वो इधर आएँगे, क्योंकि स-, ऊपर वाले कंपोनेंट्स आपस में कैंसिल आउट हो जाएँगे। अब सही है, जब नीचे वाला भी लूँगा मैं तो उसके कारण भी इधर आएगा डीबी, और सबके कारण आएगा, इधर से बहुत सारे आएँगे ऐसे, तो बेटा सबके कारण जो आएगा वो इधर आएगा डीबी। जैसे अगर ये एंगल थीटा है तो this angle is 90 and this angle is 90 minus theta, तो ये जाएगा डीबी कोस 90 माइनस थीटा। तो बेटा नेट जो magnetic field आएगी वो आएगी integration of this only, and what is this? This is dB sine theta, 90 नहीं theta only, dB sine theta. अब डीबी कितना है उसको लिखते हैं अपन यहाँ पे, वो है mu naught I upon four pi R square. बेटा आर क्या है, कैपिटल आर का स्क्वायर प्लस स्मॉल आर का स्क्वायर का अंडर रूट, तो उसको लिख देंगे तो बन जाएगा R square plus X square का under bracket. Getting my point? अब बात आती है साइन थीटा की। साइन थीटा क्या है? साइन थीटा है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो बेटा परपेंडिकुलर हो जाएगा आर अपॉन हाइपोटेन्यूज क्या हो जाएगा, R square plus X square का अंडर रूट। अब सही है, और इसको अपन ने लिख दिया डीएल अगेन। बेटा कुछ भी इसमें से इंटीग्रेट नहीं होगा। देखो म्यू आई सब, अ, कांस्टेंट है, आर भी कांस्टेंट है और ये एक्स भी कांस्टेंट है। अब एक्स तो फिक्स है ना, सिर्फ इंटीग्रेट कुछ होगा तो वो डीएल होगा, और डीएल क्या होता है, स्मॉल लेंथ। स्मॉल लेंथ का इंटीग्रेशन क्या आएगा, पूरी लेंथ। अबे आ रहा है ना, स्मॉल लेंथ का इंटीग्रेशन क्या आएगा, पूरी लेंथ, छोटी सी लेंथ उसको इंटीग्रेट कर दे तो पूरी लेंथ आ गई, खत्म बात। पूरी लेंथ क्या होती है भाई, पूरी लेंथ क्या होती है एक रिंग के अंदर, टू पाई आर. अबे आ रहा है ना, पक्का ना। तो भैया जीरो से लेके टू पाई आर तक मैं इसको इंटीग्रेट कर सकता हूं।
तो आफ्टर सॉल्विंग दिस हमें क्या मिलेगा, हमें यहाँ से मिलेगा, देख ध्यान से देखना, मैं लिखने वाला हूँ, ध्यान से देखिए इसको। तो मैंने इसको लिखा है ऐसे, म्यू नॉट आई अपॉन देखो फोर पाई बेटा R square plus X square की पावर थ्री बाय टू, नीचे तो ये आएगा, सही बात है। ऊपर क्या आएगा, ऊपर पहले से एक आर था और एक और टू पाई आर हो जाएगा, तो ये बन जाएगा टू पाई आर स्क्वायर. अबे ठीक है, देख पाई से पाई उड़ जाएगा, टू से फोर उड़ जाएगा, तो जो बचेगा उसको मैं यहाँ लिख देता हूँ, ध्यान से देखिए, मैं दिख नहीं रहा हूँ आपको बेटा, दे, देखिए इधर है ना, कितना आएगा, देख, देखिए ध्यान से, mu naught I upon mu naught I R square by two R square X square की पावर थ्री बाय टू। ये आया यहाँ से रिजल्ट, जो कि एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट, मतलब आपको इसको ढंग से घोट घोट के पी जाना है इस रिजल्ट को। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि आपको डेरिवेशन याद कर लेना है, पर आपको डेरिवेशन समझ में आ जाए तो सोने पे सुहागा हो जाएगा, लेकिन हमें ये रिजल्ट एटलीस्ट याद रहना चाहिए। रिजल्ट किसके लिए है, magnetic field due to ring on current, due to current carrying wire ring on its axis. तो ये रिजल्ट है mu naught I R square upon two R square plus X square की पावर थ्री बाई टू। बेटा इसी के अंदर अगर मान लीजिए मैं आप, मैं आप कुछ केस लेता हूँ इसी के अंदर, ध्यान से देखिए आप केस को कि if x is zero, if x is zero and what do you mean by x is zero, x का जीरो होने का मतलब है कि वो लगभग लगभग सेंटर पे पहुँच गया है, लगभग नहीं एग्जैक्टली सेंटर पे पहुँच गया है। और centre, centre of the ring पर क्या आता है, mu naught by mu naught I by two R, ये अपन ने पहले पढ़ा हुआ है, तो वो यहीं से डिराइव हुआ था। एक्स की वैल्यू अगर जीरो होगी तो बेटा बी जो आएगा वो आएगा mu naught I R square by two R square plus zero की पावर थ्री बाई टू। तो आर स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू जाएगा आर क्यूब, और आर क्यूब से R, R square cancel out हो जाएगा, तो बचेगा क्या, बचेगा ये mu naught I by two R. अबे आ रहा है ना, पक्का ना, पक्का भैया। तो इस प्रकार से ये खेल हुआ है जो हमें समझ में आना चाहिए। तो बेटा आप इसको, इसको पूरे डेरिवेशन को आपको यहाँ से पूरा यहाँ तक लिखना है, फिर इसके बाद ये केस भी लिखना है। उसके बाद मैं आपको एक और चीज सिखाऊँगा इसके अंदर कि इसका ग्राफ कैसे बनता है। वो ग्राफ भी सिंपल चीज है, वो बहुत, मतलब बहुत खतरनाक चीज नहीं है। तो आप पहले इसको नोट डाउन कीजिए पूरे को, फिर अपन आगे ग्राफ देखेंगे जल्दी से।
हाँ भाई, तो इसका ग्राफ अपन देख लेते हैं ऐसे कुछ कुछ कि अगर इस प्रकार से होता है और अगर हम इसके सेंटर को अगर ओरिजिन मानते हैं zero comma zero, getting my point. तो बेटा अगर सेंटर को ओरिजिन मानते हैं तो सेंटर पे अगर इस लाइन के अलोंग अगर मैं ग्राफ बनाना चाहूँ तो ग्राफ कुछ ऐसा आएगा कि अगर मान लीजिए कि भैया सेंटर पर magnetic field सेंटर पे कितनी हो जाएगी, magnetic field एट सेंटर जो हो जाएगी वो हो जाएगी इस सेंटर पर mu naught I upon two R, mu naught I by two R. तो यहाँ पे magnetic field हो जाएगी mu naught I by two R. उसके बाद अगर मैं इन्फिनिटी पे जाऊँगा magnetic field कुछ ऐसे आ रही होगी। देखो समझना, करंट अगर ऐसे दौड़ रहा है तो magnetic field इधर आएगी, करंट अगर ऐसे दौड़ रहा है इस प्रकार से magnetic field इधर आएगी। अगर ऐसे दौड़ रहा है magnetic field इधर आएगी, इसका मतलब magnetic field बेसिकली वो ऐसे जाके ऐसे आ रही है। आई मेरी बात समझ में? तो magnetic field ऐसे आ रही है, इधर से आ रही है, इधर जा रही है। तो बेटा दोनों ही साइड में direction of magnetic field remain same, इधर भी और इधर भी। अब इधर कितनी है, जैसे मान लीजिए इस, अभी एक सा ग्राफ कैसे बनाया बेटा, ये आपको रटना है, इसमें आपको फालतू गणित नहीं लगानी है ना, बस आपको ये समझ में आना चाहिए कि सेंटर पे मैक्सिमम होगी और कुछ ऐसे करके ये आगे चली जाएगी हमेशा के लिए। गेटिंग माय पॉइंट? इस प्रकार से ये इधर और इधर सेम होगी। सेम क्यों होगी? क्योंकि सिमेट्रिक सिस्टम है, चाहे इधर लो चाहे दूरी, चाहे इधर लो, एक्स दूरी बराबर ही आनी है। तो इस प्रकार से ये ग्राफ बनता है। यहाँ पर कितनी है, यहाँ पर हमें पता ही है mu naught I upon two R है इस जगह पर। तो ये अपन ने यहाँ पे समझा है बहुत ही शानदार तरीके से। आप इसको लिख सकते हैं जल्दी से फटाफट से, फिर अपन एक क्वेश्चन करते हैं बढ़िया सा जल्दी।